लड़ाई लड़ने वाला योद्धा ही इससे अलग हो जाएगा। जब उसका इंटरेस्ट खत्म हो जाएगा तो वो इस लड़ाई को क्यों लड़ेगा। और जो भी अनुसूचित जाति और जनजाति के लोग खुशी मना रहे हैं वो हास्य पर आ जाएंगे, उन्हें भी वो लाभ नहीं मिल सकता। वो लोग इन 74 सालों में भी लाभ नहीं ले सके। क्या जिन लोगों ने जो फैसला दिया है उसमें कितने SC और कितने ST, कितने OBC और कितने अल्पसंख्यक थे, ये इन्होंने कभी हमारी बस्तियों में आकर देखा है कि हमें पानी लाने के लिए कितनी जद्दोजहद करनी पड़ती है, हमें बच्चों को स्कूल भेजने के लिए कितनी जद्दोजहद करनी पड़ती है।
तो क्या
आज भी हमारी बस्तियों में से बदबू उठती है, नालियाँ साफ नहीं होती, झाड़ू नहीं लगती। अनुसूचित जाति और जनजाति के व्यक्ति को मूंछ रखने पर मारा जाता है। क्या उससे पूछी जाती है कि उसकी हैसियत कितनी है? वो 20 लाख का आदमी है, 50 लाख का, वो सरकारी नौकरी में IAS है या IPS है? किस तरीके से सही है और किस तरीके से गलत है। सांसद अपने अपने तर्क देते, अब उनके तर्क का भी वो अधिकार सुप्रीम कोर्ट ने छीन लिया, तो संसद का तो महत्व ही नहीं बचा।
सर ये कहा जा रहा है कि जो पिछड़े लोग रह गए हैं उनका जो है SC ST समाज में उनका हक जो है, जो आरक्षण का लाभ लेकर नौकरियों पर पहुंच गए हैं वो खा रहे हैं।
SC ST समाज में।
तो क्या जो सवर्ण समाज में जनरल कैटेगरी में बहुत सारे गरीब लोग हैं नीचे, और ऊपर हम देख रहे हैं तमाम जज बन गए, ब्यूरोक्रेसी में पहुंच गए हैं, तो वहाँ पर भी समीक्षा करने की जो है सोचना चाहिए फिर सुप्रीम कोर्ट को। लेकिन SC ST वर्ग में ही जो है ये चिंता की जा रही है, जनरल में कोई चिंता नहीं की जा रही है।
मैं आपकी बात से बहुत ज़्यादा सहमत हूँ। एक और बात, सबसे पहली बात, अगर हम उपवर्गीकरण की बात कर रहे हैं तो EWS कोटे में मैंने खुद मांग की है, EWS कोटे में उपवर्गीकरण किया जाए। दूसरा, सुप्रीम कोर्ट में 74 साल देश संविधान को लागू हुए हो गए, 1950 में संविधान लागू हुआ, और इन 74 सालों में कितने लोग अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और पिछड़े वर्ग से प्लस धार्मिक अल्पसंख्यक समुदाय से कितने लोग जजेस बने, सुप्रीम कोर्ट में कितने बने और हाई कोर्ट में कितने बने।
जजेस बने,
ये जो कॉलेजियम सिस्टम है इसमें उपवर्गीकरण क्यों नहीं लागू हो रहा? क्या जिन लोगों ने जो फैसला दिया है उसमें कितने SC और कितने ST, कितने OBC और कितने अल्पसंख्यक थे, ये क्या जाने हमारे दुख दर्द को।
तो क्या
ये इन्होंने कभी हमारी बस्तियों में आकर देखा है कि हमें पानी लाने के लिए कितनी जद्दोजहद करनी पड़ती है, हमें बच्चों को स्कूल भेजने के लिए कितनी जद्दोजहद करनी पड़ती है, बरसात में अपने सर को बचाने के लिए कितनी जद्दोजहद करनी पड़ती है। आज भी हमारी बस्तियों में से बदबू उठती है, नालियाँ साफ नहीं होती, झाड़ू नहीं लगती। हमारे बच्चे जिन स्कूलों में पढ़ते हैं बरसात का पानी भर जाता है, बैठने को व्यवस्था नहीं है, टीचर टाइम से नहीं पहुंचते।
तो क्या सर जो टॉप पोजीशन पर पहुंचने के लिए दलित समाज के जो वर्ग जो लड़ाई लड़ रहा है, क्या उनकी जो है ये एक तरीके से उनके पैर काटने का प्रयास है?
मैं सीधे शब्दों में कहूँ तो क्योंकि सबकी लड़ाई अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, ओबीसी और धार्मिक अल्पसंख्यक की लड़ाई अगर किसी के कंधे पर है तो वो है अनुसूचित जाति में जाटव समाज। और जाटव समाज को आरक्षण से दूर कर कर ये आरक्षण को क्लॉप्स कर देंगे, ख़त्म कर देंगे इसे, क्योंकि लड़ाई लड़ने वाला योद्धा ही इससे अलग हो जाएगा। जब उसका इंटरेस्ट खत्म हो जाएगा तो वो इस लड़ाई को क्यों लड़ेगा? गजेंद्र भाई, टोटल आरक्षण को फिर ये उठाकर डस्टबिन में डाल देंगे और जो भी अनुसूचित जाति और जनजाति के लोग खुशी मना रहे हैं वो हास्य पर आ जाएंगे, उन्हें भी वो लाभ नहीं मिल सकता। वो लोग इन 74 सालों में भी लाभ नहीं ले सके तो कब लेंगे?
लेकिन मामला तो पदोन्नति में था, सुप्रीम कोर्ट में पड़ा हुआ है, जो बैकलॉग है उसको भरने की बात हो रही थी, अचानक से वर्गीकरण का कहाँ से फैसला सर?
वो वर्गीकरण का इसलिए आ गया, आपका दिमाग भी तो भटकाना होता है। जो संसद भवन से बाबा साहब की प्रतिमा हटाई गई, जिसका संदेश पूरी दुनिया, पूरे विश्व के अंदर गया है, और जो सरकार की थूथू हो रही है कि जिसने देश को एक खूबसूरत आइन दिया है, संविधान दिया है, जिसकी पूरी दुनिया में भारत की पहचान आज डॉक्टर अंबेडकर के नाम से होती है, उसकी प्रतिमा को हटाकर बैक में लगा दिया गया, पीछे कर दिया गया।
हम्म हम्म हम्म। लेकिन गौतम जी, हाँ,
उसका जो आंदोलन था उससे भटकाने के लिए
गौतम जी, हमारी लड़ाई कोई प्रतिमा लगाने की थोड़ा ही है।
हमारी बाबा साहब नहीं, हमारी लड़ाई बात गजेंद्र भाई बात प्रतिमा की नहीं है।
बाबा साहब की लड़ाई रही है, कभी की प्रतिमा लगाई है? तो फिर आप लोग क्यों इसमें अपनी एनर्जी खराब कर रहे हैं? हाँ।
बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर की प्रतिमा जब संसद भवन में थी, मुख्य द्वार पर थी, तो पूरी दुनिया से विश्व का बाबा साहब का अनुयायी 14 अप्रैल और 6 दिसंबर पर बाबा साहब की प्रतिमा पर आते थे और वहाँ पर लाखों करोड़ों की संख्या में लोग इकट्ठा होते थे।
हम्म हम्म हम्म। तो वो तो अभी भी होंगे ना, देखिए।
मैं आपको क्या बताना चाह रहा हूँ, उससे सरकार के सीने पर स्याप लौटते थे और सरकार बड़ी कुड़ती थी अंदर से, उसे दर्द दुख होता था।
हाँ।
उसने उठाकर जो मुख्यालय पर उसके वो होता था, भीड़ लगती थी, अब उसे बैक में कर दिया। अब भीड़ होगी भी तो लोगों को दिखाई नहीं देगी, वो पीछे रह जाएगी। बात को समझना, एक फ्रंट पर खेलना और बैक में खेलना बड़ा फर्क करता है। तो हमारा जो कहना है, हम जो मूर्ति को स्थापित करने की बात कर रहे हैं वो फ्रंट में इसलिए लगवाने की बात कर रहे हैं ताकि जो बाबा साहब का एक सिंगल अनुयायी भी अगर वहाँ पर पहुँचता है तो वो भी दूर से दिखाई देना चाहिए कि बाबा साहब के मानने वाले बाबा साहब के चरणों में पुष्प अर्पित करने आए हैं। तो ये कुल मिलाकर उस आंदोलन को भटकाने के लिए और लोगों के ध्यान को उचटाने के लिए ये फैसले आए हैं, जो कि अभी तक इतने सारे केस पेंडिंग पड़े हैं जो 20-20 साल से अभी तक उन पर निर्णय नहीं आया।
हम्म। सर इतना आसान थोड़ा है, अभी तो सर कोई डाटा नहीं है हमारे पास, कोई आंकड़े नहीं है कहाँ। ये तो जाति जनगणना की मांग हो गई, अब तो जाति जनगणना करवानी पड़ेगी तभी तो ये फैसला लागू होगा ना सर। आंकड़े आएंगे, किसने किसको क्या मिला।
बिल्कुल हम तो बहुत लंबे समय से इस मांग को कर रहे हैं, जातीय जनगणना करनी चाहिए।
हम्म
और हम तो ये कह रहे हैं जातीय जनगणना में एससी और एसटी का अलग से कॉलम होना चाहिए, विशेष करके होना चाहिए।
हम्म हम्म।
जबकि आप हिंदुओं में उन्हें डाल देते हैं, हिंदू कॉलम में डाल देते हैं, अलग से विशेष करना होना चाहिए आपका।
नहीं, अब तो करना पड़ेगा ना सर।
दूसरी बात एक और, हम सरकार से ये पूछना चाहते हैं, जब किसी अनुसूचित जाति और जनजाति के व्यक्ति को मूंछ रखने पर मारा जाता है, क्या उससे पूछी जाती है कि उसकी हैसियत कितनी है? वो 20 लाख का आदमी है, 50 लाख का, वो सरकारी नौकरी में आईएएस है या आईपीएस है? जब कोई घोड़ी पर बैठ के अपनी बारात लेकर जाता है तो क्या उसे जातीय प्रताड़ना देने वाले लोग उससे पूछते हैं कि भाई तू घोड़ी पर बैठा तो कितने लाख का आदमी है, तो कितने करोड़ का व्यक्ति है? मैं सुप्रीम कोर्ट से पूछना चाहता हूँ, जब किसी से दूर से जातीय भेदभाव होता है और उसे जातीय सूचक गालियों से संबोधित किया जाता है, क्या जाति सूचक गाली देने वाला व्यक्ति ये पूछता है पहले कि तू 1 करोड़ का, 50 लाख का, 10 लाख का आदमी है तो तेरे पे ये गाली नहीं बनती, और तू गरीब है तो तेरे पे ये गाली बनती है? बताइए।
और सर जो समाज के लोग जो है प्रोग्रेसिव हैं या अच्छी नौकरियों पर पहुंच गए हैं, वो भी कहीं ना कहीं जाति के आतंक के भय में रहते हैं, वो खुलकर उस तरह से नहीं जी पाते हैं अभी भी, भले ही नौकरी पर पहुंच गए।
मैं आपको जीता जागता एक गाजियाबाद के बार एसोसिएशन का उदाहरण देता हूँ। 19 जुलाई को वहाँ पर वोट पड़े और वोट पड़ने के बाद अनुसूचित जाति में जाटव जाति से हरेंद्र गौतम जी सचिव बने 12 वोटों से। रिकाउंटिंग 8 बार की गई
हम्म।
और करते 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 2 वोटों पर ले आए और उसके बावजूद भी उन्हें जीत का प्रमाण पत्र नहीं दिया।
अरे।
आज 4 तारीख हो गई है, आज तक भी उनको प्रमाण पत्र नहीं दिया है। वहां पर झगड़ा चल रहा है, 10 दिन तो वो धरने पर रहे।
हम्म।
समझ रहे हैं आप?
मतलब कोर्ट में
ये जातीय प्रताड़ना है।
हम्म।
उन्होंने सिद्ध कर दिया। कई लोगों ने तो मुंह पर कहा दूसरे लोगों के, क्या तुम्हें लगता है कि हम एक चमार को, एक जाटव को अपने सर पर नेता बना लें?
हम्म।
आप देखिए, क्या लॉयर की कोई जाति होती है? भाई कहते ना, अधिवक्ता बिरादरी अलग है, वकील बिरादरी अलग है, लेकिन बड़ा लिखा समाज है,
पढ़ा लिखा समाज है।
अब उसी
सभ्य समाज है, दिमाग समाज में फर्स्ट माइंड लोग कहे जाते हैं वो।
वकील को सर्वोच्च न्यायालय कह रहा है ये तो अब जो है क्रीमी लेयर में आ गया।
मैं वही कह रहा हूँ ना, मैं सर्वोच्च न्यायालय से यही तो पूछ रहा हूँ, ये जो भेदभाव हो रहा है ये जाति के आधार पर हो रहा है, जबकि हरेंद्र गौतम ने 50 लाख रुपए चुनाव में लगाए। अगर आर्थिक आधार पर ये होता तो हरेंद्र गौतम किसी से कम है क्या? जिस व्यक्ति ने 50 लाख रुपए एक साल के चुनाव में लगाए हुए हैं वो कम है क्या किसी से? तो जो भेदभाव होता है वो जातीय आधार पर होता है, आर्थिक आधार पर नहीं होता।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।